अनुप्रिया वर्मा साथ ही दी जाए और यही वज़य है कि उनकी आखिरी दर्शन के लिए सफेद फूलों से सजाय ट्रक को तयार करवाया गया है लाल रंग की साड़ी में सुर्माई अंखियों में खोई कबूर परिवार ने मीडिया के लोगों को भी आखिरी दर्शन के मकेद दिये श्री देवी का पाठिव शरीर गाड़ी लाल रंग की दक्षन भारतिय साड़ी में लिपटा हुआ था वहीं उनके सिरहने उनकी फिल्म इंगलश स्विंगलश की एक तस्वीर जिसमें बेहंस्ती मुश्कुराती नजर आ रही है वह रखी गई थी लाजिमी भी है कि श्री देवी जुनोंने हमेशा अपने चेहरे पर स्माइल ही रखी है वह जाते हुए भी हस्ते हुए ही जाना जाती होंगी श्री देवी को अंतिम विदाई देने के लिए सफेद फूल से सजावट की गई है वो ट्रक जिस पर श्री देवी का पाठिव शरीर रखा जाएगा उसे भी सफेद रंग से रंगा गया है फैंड्स के लिए खबर है कि अंतिम यात्रा से पहले श्री देवी के ट्रक लोखनवाला से पवन हंस तक उनके प्रशंसकों के लिए ही दोरा करवाया जाएगा अमिताब चलेंगे पैदल बताया जा रहा है कि अमिताब बच्चन और अभिशेक अंतिन यात्रा में कुछ देर पैदल चलेंगे अमिताब ने कल रात को ट्विट करके श्री देवी को श्रदा अंजली देते हुए लिखा कि लॉट आओ एसा था हुजूम श्री देवी का पाठ्थिव शरीर कल रात मुंबई पहुचा मुंबई एरपोर्ट से इंबुलेंस में श्री देवी के पाठ्थिव शरीर को उनके लोखनवाला स्थित घर पर ले जाया गया था जैसे ही लोगों को पता चला तो श्री देवी के घर के बाहर उनके फैंस की भीड़ी खठा हो गई इस आस में की उनकी एक आखिरी जलक देखने को मिल जाए पहली लेडी सुपरस्टार और हवा हवाई के नाम से मशूर अभिनेत्री श्री देवी भले ही अब इस दुनिया में नहीं है लेकिन उनका सिनिमा के लिए योगदान हमेशा यादगार रहेगा और लाखों दिलों में वो हमेशा जिन्दा रहेंगी इसका अनुमान इस बात से लगाया जा सकता है कि जब मुंबई के लोखनवाला इलाके स्थित घर पर श्री देवी का पार्थेव शरीर मुंबई एरपोर्ट से पहुँचा तो घर के सामने लोगों का हुजूम नजर आया था मनजर कुछ यूँ था कि किसी की आँखें उनकी पसंदीदा अभिनेत्री की आखिरी जलक देखने को प्यासी थी तो किसी की आँखों में आसू थे जो रूख ही नहीं रहे थे किसी ने क्यामरे में तो किसी ने अपने मुबाइल में इस पूरे घटना क्रम को किद किया शान भूमी में अंतिम संस्कार किया जाएगा